हेलो बच्चों, क्या हाल चाल, कैसे हैं आप लोग? अच्छे हैं तो अच्छे रहिए, स्वस्थ रहिए, पढ़ते रहिए। आइए स्टार्ट करते हैं आज Business Economics सेकंड पेपर का दूसरा लेक्चर। पहला लेक्चर हंड्रेड क्वेश्चन का जा चुका है, अब सेवेंटी फाइव क्वेश्चन का है। कुछ क्वेश्चन और भी है, कुछ इसमें रिपीटेड क्वेश्चन भी है, कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी है, कुछ एडिशनल क्वेश्चन भी हैं। तो आइए आप तैयार हो जाइए और एक बार ज़रूर एग्जाम <clears throat> देने से पहले पढ़ लीजिएगा, ठीक है। तो आइए स्टार्ट करते हैं। और वीडियो अच्छा लगे तो अपने फ्रेंडों में ज़रूर शेयर करिएगा। और एक चीज़ और बता देना है, कुछ इतने सारे एमसीक्यू जा रहे हैं तो ज़रूर एक आध क्वेश्चनों का थोड़ा सा आंसर इधर उधर हो सकता है बताने में, चाहे ऑप्शंस में, तो उसको ध्यान में न रखिएगा, ठीक है ना। बाकी सारे क्वेश्चनों को अच्छे तरीके से रीड करिएगा। आइए स्टार्ट करते हैं। सबसे फर्स्ट क्वेश्चन हमारा दिया गया है, फर्म के लिए <clears throat> फर्म के लिए कीमत रेखा सीधी यों दी हुई होती है उस बाजार को क्या कहा जाता है? फर्म के लिए कीमत रेखा सीधी यों दी गई होती है तो उस बाजार को क्या कहा जाता है? तो उस बाजार को पूर्ण प्रतियोगिता कहा जाता है, ठीक है। दूसरा क्वेश्चन है, अपूर्ण प्रतियोगिता में निम्न की विशेषता पाई जाती है। अपूर्ण प्रतियोगिता में किस चीज़ की विशेषता पाई जाती है? एक एक क्वेश्चन देखिए। अपूर्ण प्रतियोगिता में निम्न की विशेषता पाई जाती है, फर्मों की विशाल संख्या का होना, उत्पादन समरूप होना माने समरूपता का होना, पूर्ण प्रतियोगिता एवं एकाधिकार के बीच की अवस्था होना, व्यक्तिगत फर्म का कीमत पर कोई अधिकार नहीं होना। इन चारों में से कौन सा ऑप्शन आपको सही दिख रहा है? तो ऑप्शन नंबर सी सही दिख रहा है, पूर्ण प्रतियोगिता एवं एकाधिकार के बीच की अवस्था कोई अपूर्ण प्रतियोगिता कहा जाता है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर हमारा तीन कह रहा है कि वह कौन सा बाजार है जिसमें बहुत सी छोटी फर्में होती हैं और उनमें से प्रत्येक फर्म मिलती जुलती वस्तुएं बेचती हैं। ऐसे बाजार को क्या कहा जाता है? मैंने बहुत सारी फर्में होती हैं और उनमें प्रत्येक फर्म मिलती जुलती वस्तुओं को बेचती हैं, तो ऐसे बाजार को क्या कहा जाता है? ध्यान दीजिएगा, एकाधिकार प्रतियोगिता कहा जाता है, ठीक है। अगला है चार नंबर, पूर्ण प्रतियोगिता में उत्पादन की मांग होती है। पूर्ण प्रतियोगिता में उत्पादन की मांग कैसे होती है? तो ये बेलोच, देखिएगा थोड़ा सा ऑप्शन इधर का इधर हो गया है, तो ये पूर्ण बेलोचदार होती है, ऑप्शन नंबर बी सही है, ठीक है। जल्दी जल्दी पढ़ते जा रहे हैं। अगला कह रहा है कि <clears throat> एकाधिकारात्मक प्रतियोगिता का विचार किसने दिया? तो एकाधिक एकाधिकारात्मक प्रतियोगिता का विचार किसने दिया था? तो चैम्बरलिन के द्वारा दिया गया था, ठीक है। अगला है, अल्पाधिकार किस बाजार की किस्म है? अल्पाधिकार किस बाजार की किस्म है? तो बता दें अपूर्ण प्रतियोगिता की किस्म है, मतलब <clears throat> अपूर्ण प्रतियोगिता को अल्पाधिकार भी कहा जाता है, ठीक है।
उसी की एक वेराइटी है। अगला है सात नंबर क्वेश्चन हमारा कि पूर्ण प्रतियोगिता फर्म का दीर्घकालीन संतुलन होता है। पूर्ण प्रतियोगी फर्म का दीर्घकालीन संतुलन होता है, कैसा होता है? औसत आगम वक्र के न्यूनतम बिंदु पर होता है। फिर अगला है कि पूर्ण प्रतियोगिता में औसत आगम वक्र होता है। पूर्ण प्रतियोगिता में औसत आगम वक्र क्या होता है? एक्स अक्ष के समानांतर होता है। नौ नंबर क्वेश्चन दिया गया है कि पूर्ण प्रतियोगी फर्म में प्रत्येक फर्म, पूर्ण प्रतियोगी फर्म में प्रत्येक फर्म क्या होती है? कीमत प्राप्तकर्ता और मात्रा नियोजक होती है। ये पिछले भी लेक्चर में था, ठीक है। अगला है दस नंबर क्वेश्चन है कि कौन सा कथन सत्य है? सत्य कौन सा है? बाजार कीमत सामान्य कीमत के चारों ओर चक्कर लगाती है, ये सही दिख रहा है। सामान्य कीमत बाजार कीमत के चारों ओर चक्कर लगाती है, ये गलत है। बाजार कीमत और सामान की सामान्य कीमत सदैव बराबर होती है, ये भी गलत दिख रहा है। और तीनों औसत ये भी गलत दिख रहा है, मैंने पहला ऑप्शन सही दिख रहा है। अगला दिख रहा है कि सुरक्षित मूल्य माने रिजर्व प्राइस वह मूल्य होता है जिसमें जिससे कम मूल्य पर उत्पादन अथवा विक्रेता वस्तु को बेचने के लिए मना कर देता है। क्या ये स्टेटमेंट सही है? तो बिल्कुल सही है, सही का ऑप्शन होगा। अगला दिया गया है कि जब वस्तु की मांग की लोच अनंत होती है तो एक फर्म के लिए निम्न समीकरण लागू होता है। ध्यान दीजिएगा कि जब वस्तु की मांग की लोच अनंत होती है तो एक फर्म के लिए निम्नलिखित समीकरण लागू होता है। कौन सा समीकरण लागू होता है? तो यहाँ पे बता दें कि ऐसी दशा में M R equal to A R होता है, marginal revenue equal to average revenue, अर्थात ऑप्शन नंबर इसमें सी सही दिख रहा है, ठीक है। अगला है सामान्य मूल्य वह मूल्य होता है जिसके दीर्घकाल में स्थापित होने की कोई संभावना नहीं रहती है। क्या यह सही है या गलत है? तो यह गलत है, ठीक ना। तो ऑप्शन नंबर बी सही है। एकाधिकारी फर्म क्या होती है? केवल कीमत नियोजक होती है, कीमत केवल मात्रा नियोजक होती है, और सी है कि कीमत नियोजक या मात्रा नियोजक होती है। बताइए क्या होती है? तो सभी लोग जानते हैं ये ई नहीं है, सी है, कीमत नियोजक या मात्रा नियोजक होती है, ठीक ना। अगला दिया गया है हमारा कि कौन सा कथन सही है, किसमें, किस दशा में? एकाधिकार की दशा में। ध्यान दीजिएगा, एकाधिकार की दशा में ये कथन सही है, अर्थात मोनोपोली की दशा में A R greater than M R होता है, और यही पूर्ण प्रतियोगिता रहेगा ठीक है, तो पूर्ण प्रतियोगिता की दशा में रहेगा ए आर इक्वल टू, जैसे ये वाला जो ऑप्शन है ये पूर्ण प्रतियोगिता में है और यह वाला ऑप्शन जो है अपूर्ण प्रतियोगिता में, प्रतियोगिता में, तो ऑप्शन बी सही है। अगला है सोलह नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा कथन सबसे अधिक सत्यता के निकट है, माने सबसे ज़्यादा सही है। सही ऑप्शन इसमें क्या है बता दे रहे हैं, एकाधिकारी वस्तु की पूर्ति अथवा वस्तु की कीमत नियंत्रित करता है, ये ऑप्शन सही है, मतलब डी ऑप्शन ये सही है। अगला है दीर्घकाल में एकाधिकारी को क्या प्राप्त होता है? दीर्घकाल में एकाधिकारी को सदैव असामान्य लाभ प्राप्त होता है, एग्जैक्ट याद रखे रहिएगा। अगला है कि दीर्घकाल में कौन सा कथन सही है? दीर्घकाल में कौन सा कथन सही दिख रहा है? तो ध्यान दीजिएगा, एकाधिकार में वस्तु की कीमत सीमांत लागत से अधिक होती है, ये गलत दिख रहा है। एकाधिकार में वस्तु की कीमत सीमांत लागत से कम होती है, ठीक ना, नहीं पहला ही दिख रहा है सही। एकाधिकार में वस्तु की कीमत सीमांत लागत से अधिक होती है, अर्थात ऑप्शन ए सही है। और बाकी क्या है, एकाधिकार में वस्तु की कीमत सामान्य कीमत से कम होती है, गलत है। और एकाधिकार में वस्तु की कीमत सीमांत लागत के बराबर होती है, भी गलत दिया गया, अर्थात पहला ही ऑप्शन सही दिया। उन्नीस नंबर क्वेश्चन हमारा कह रहा है कि एकाधिकारी का उत्पादन यदि लागत हरा उत्पादन यदि लागत ह्रास नियम के अंतर्गत होगा तो एकाधिकारी के लिए क्या होगा? अपेक्षाकृत नीची कीमत रखकर लाभ अधिकतम करना चाहिए, ठीक है। जब पूर्ण प्रतियोगिता एवं एकाधिकार की तुलना की जाती है तो ऐसी दशा में क्या होता है? तो ऐसी दशा में एकाधिकारी में एकाधिकार में कीमत पूर्ण प्रतियोगिता की तुलना में अधिक होती है। इक्कीस नंबर क्वेश्चन है, प्रोफेसर लर्नर के अनुसार एकाधिकारी फर्म वह है जिसकी वस्तु की मांग क्या होती है? जिसकी वस्तु की मांग गिरता हुआ कम लोचदार, ये दोनों ही अवस्था होती है, ठीक है। दीर्घकाल के अंतर्गत एकाधिकारी को बढ़ती लागत दशा में, दीर्घकाल में के अंतर्गत एकाधिकारी को बढ़ती लागत की दशा में क्या मिलता है बताइए? बढ़ती लागत की दशा में क्या उसे प्राप्त होता है? लाभ केवल होता है, ठीक है। आगे बढ़िए, बाईस तेईस नंबर है कि एकाधिकारी कीमत पूर्ण प्रतियोगी कीमत की तुलना में क्या होती है? एकाधिकारी कीमत पूर्ण प्रतियोगी की तुलना में क्या होती है? अधिक होती है। एकाधिकारात्मक प्रतियोगिता का विचार देने वाले अर्थशास्त्री कौन थे बताइए? तो चैम्बरलिन, याद रखिएगा पिछले भी लेक्चर में था शायद। अगला है, एकाधिकारी विभेद की सफलता के लिए आवश्यक है। एकाधिकारी विभेद की सफलता के लिए क्या आवश्यक है?
तो बाजार को पृथक किया जा सके तथा उनमें बिक्री की संभावना न हो, ठीक ना, बाजार को अलग किया जा सके। अगला है कि कीमत विभेद में एकाधिकारी संतुलन की शर्त क्या है। जब कीमत विभेद होता है तो वहाँ एकाधिकारी संतुलन की शर्त क्या है, कौन सा इक्वेशन यहाँ पे लागू होगा। तो यहाँ बता दें M R A equal to, मतलब इसका होता है M R A equal to M R B equal to क्या होता है, एम सी होता है। पहला ऑप्शन सही है। अगला है कि जब एकाधिकार के अंतर्गत एकाधिकारी एक वस्तु के लिए विभिन्न उपभोक्ता से भिन्न भिन्न मूल्य वसूल करता है तो उसे क्या कहा जाता है, विभेदात्मक एकाधिकार कहा जाता है। अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि यदि दो बाजारों में मांग की लोच समान हो, जब दो बाजारों में मांग की लोच समान हो तो सीमांत आय समान हो तो मूल्य समान हो, तो ऐसी दशा में क्या होगा? तो ऐसी दशा में मूल्य विभेद संभव नहीं हो सकेगा। अगला है भेद, भेदात्मक एकाधिकार से क्या आशय है? भेदात्मक एकाधिकार क्या होता है? ध्यान दीजिएगा बी ऑप्शन सही है। जब एकाधिकारी द्वारा एक ही वस्तु की विभिन्न उपभोक्ताओं से अलग अलग कीमत वसूल की जाती है तो उसे भेदात्मक एकाधिकार कहा जाता है। मतलब जब एकाधिकारी डिफरेंट उपभोक्ताओं से एक ही वस्तु के डिफरेंट डिफरेंट कीमत वसूल करता है तो उसी को भेदात्मक एकाधिकार कहा जाता है। तीस नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है कि यदि M R one greater than M R two हो तो एकाधिकारी की स्थिति क्या होगी? तो एकाधिकारी की स्थिति पहला दिया है कि दूसरे बाजार का उत्पादन कम करके पहले बाजार से अधिक उत्पादन की बिक्री करेगा। अगला है कि विभेदात्मक एकाधिकार के अंतर्गत उत्पत्ति वितरण का मूलभूत नियम क्या है? मूलभूत नियम क्या है? यहाँ पे ये वाला ऑप्शन सही होगा, माने ऑप्शन बी सही होगा, M R one equal to M R two होगा। ठीक है, अगला दिया गया है कि यदि बिजली के उपभोग किराए की कीमत उसके प्रयोग के प्रकार के आधार पर अलग-अलग निर्धारित की जाती है तो इसका संबंध क्या होता है? तो इसका सही संबंध मूल्य विभेद, क्योंकि डिफरेंट डिफरेंट कीमत निर्धारित की जाएगी लोगों से तो मूल्य विभेद की स्थिति कहलाएगा। पीगू के अनुसार कीमत विभेद की श्रेणियां कितनी हैं? तो पीगू के अनुसार कीमत विभेद की कितनी श्रेणियां हैं? तीन श्रेणियां हैं। देखिए ये ऑप्शन गलत दिया गया है, ऊपर होना चाहिए तीन होगी। ठीक है, चौथा क्वेश्चन, चौंतीस नंबर क्वेश्चन हमारा कह रहा है निम्नलिखित में से कथन कौन सा सही है? कौन सा कथन सही है? तो देखिए ये वाला कथन सही है कि एकाधिकृत प्रतियोगिता अपूर्ण प्रतियोगिता का ही एक रूप है। एकाधिकृत प्रतियोगिता जो है अपूर्ण प्रतियोगिता का ही एक रूप है। पैंतीस नंबर है कि वह कौन सा बाजार है जिसमें बहुत छोटी फर्में होती हैं और उनमें से प्रत्येक फर्म मिलती जुलती वस्तुएं बेचती है। कहने का मतलब है कि वो कौन सा बाजार है जिसमें बहुत छोटी छोटी फर्में होती हैं और उनमें से प्रत्येक फर्म जो होती हैं एक दूसरे से मिलती जुलती वस्तुएं बेचती हैं, वो कौन सा बाजार है? तो ये ऑप्शन बी सही है, एकाधिकार प्रतियोगिता है। ठीक है, अगला छत्तीस नंबर क्वेश्चन, आगे बढ़ते हैं, थोड़ा सा और छोटा कर ले। हाँ, चैम्बरलिन के अनुसार विशुद्ध प्रतियोगिता में कौन सा घटक नहीं पाया जाता? चैम्बरलिन जो अर्थशास्त्री हैं उनके अनुसार विशुद्ध प्रतियोगिता में कौन सा घटक नहीं पाया जाता है? तो ऑप्शन ए है क्रेता और विक्रेता की अधिक संख्या, वस्तु की एकरूपता, उद्योगों में फर्मों का स्वतंत्र प्रवेश और बहिर्गमन और बाजार का पूर्ण ज्ञान। तो सही इसमें <clears throat> आपका आंसर कौन सा है? बाजार का पूर्ण ज्ञान। चैम्बरलिन के अनुसार विशुद्ध प्रतियोगिता का ये घटक नहीं है, बाकी सब है। अगला है, एक सेकंड, हाँ तो सैंतीस नंबर क्वेश्चन पे हम थे। सैंतीस नंबर हमारा क्वेश्चन कह रहा है कि चूंकि एकाधिकृत प्रतियोगिता, ठीक ना, एकाधिकृत प्रतियोगिता मोनोपोलिस्टिक कंपटीशन में फर्मों का प्रवेश स्वतंत्र होता है, इसलिए दीर्घकाल में एकाधिकारी प्रतियोगिता में स्थिति होता है। कौन सी स्थिति होता है भाई? <clears throat> शून्य लाभ या सामान्य लाभ होने की संभावना रहती है। ठीक है, अगला है अड़तीस नंबर क्वेश्चन, एकाधिकारात्मक एकाधिकारात्मक प्रतियोगिता का विचार देने वाले अर्थशास्त्री कौन से हैं? तो ये कई बार क्वेश्चन आ गया है, चैम्बरलिन कहीं हो सकता है आ भी जाए। गैर मूल्य प्रतियोगिता बाजार किस अर्थशास्त्री ने दिया था? गैर मूल्य प्रतियोगिता बाजार किस अर्थशास्त्री ने दिया था? तो ये भी चैम्बरलिन के द्वारा दिया गया था। ठीक है, चालीस नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि एकाधिकारी प्रतियोगिता में समूह संतुलन ग्रुप इक्विलिब्रियम की व्याख्या किसने की थी? तो ग्रुप इक्विलिब्रियम की स्थापना किसने किया था? चैम्बरलिन ने किया था। फिर कह रहा है चैम्बरलिन के अनुसार एकाधिकारी प्रतियोगिता का मूलाधार क्या है? इनके अंतर्गत मूलाधार क्या है? उत्पाद विभेद, मतलब ये डिफरेंट डिफरेंट <clears throat> वस्तुओं को डिफरेंट डिफरेंट मूल्यों में बेचने की बात कर रहे हैं। अगला है बयालीस नंबर कि विक्रय लागत शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किस अर्थशास्त्री ने किया था? तो ये भी चैम्बरलेन ने किया था। फिर आगे कह रहा है एकाधिकारात्मक प्रतियोगिता में अल्पकालीन संतुलन वहाँ होता है जहाँ, कहाँ होता है बता दे, ये ऑप्शन नंबर डी सही है, एसएमसी एमआर को नीचे से काटे और पी ग्रेटर देन एबीसी के बराबर हो। ठीक ना।
अगला चौवालीस नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि एक साधन की बाजार मांग है, एक साधन की साधन की बाजार मांग कैसे होती है भाई? ये व्युत्पन्न मांग होती है, ये भी क्वेश्चन कई बार आ चुका है। अगला कह रहा है किसी साधन का एमआरपी होता है, किसी साधन का एमआरपी कैसे होता है? जब एमपीपी एमपीपी का गुणा किया जाएगा एमआर में तो एमआरपी कहलाएगी। ठीक इसी तरह है अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन <clears throat> कौन अर्थशास्त्री वितरण के सीमांत उत्पादकता सिद्धांत से संबंधित हैं? तो वितरण के सीमांत उत्पादकता सिद्धांत से जेबी क्लार्क संबंधित है, बाकी लोग नहीं है। ठीक है, अगला है, अगला क्वेश्चन है साधनों की कीमत निर्धारण के लिए वस्तु सिद्धांत से अलग सिद्धांत की आवश्यकता पड़ती है, क्योंकि किन कारणों से पड़ती है? साधन की व्युत्पन्न मांग होती है, इस कारण से पड़ती है। ठीक है, वितरण के सी <clears throat> सीमांत <clears throat> वितरण के सिद्धांत से हमारा तात्पर्य है, थोड़ा सा टाइपिंग मिस्टेक हुआ है, वितरण के सिद्धांत से हमारा तात्पर्य है, क्या तात्पर्य है? व्यक्तियों में वितरण, उत्पत्ति के साधनों में वितरण, ठीक ना, सी है दोनों, इनमें से कोई नहीं। तो ये देखिएगा, ये ये छः लिखा है, छः नहीं है, ये बी ऑप्शन है। तो सही ऑप्शन है उत्पत्ति के साधनों के वितरण। वितरण के सिद्धांत के मतलब है उत्पत्ति के साधनों में वितरण, तो ऑप्शन नंबर ए बी सही है। ठीक है, अगला है कि यदि श्रम की उत्पादकता बढ़ती है तो मजदूरी का स्तर क्या होता है? यदि श्रम की उत्पादकता बढ़ती है तो मजदूरी का भी स्तर बढ़ता है। ठीक है, पचास नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि मजदूरी के अवशेष अधिकारी सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया? तो मजदूरी के अवशेष अधिकारी सिद्धांत का प्रतिपादन वाकर महोदय ने किया था। और उसी तरह कह रहा है नाम मात्र की मजदूरी से क्या आशय है? नाम मात्र की मजदूरी से मतलब है कि जो मजदूरी मुद्रा में मिलती है उसे नाम मात्र की मजदूरी कहा जाता है। ऑप्शन ए सही है। बावन नंबर क्वेश्चन कह रहा है मजदूरी के लौह नियम का प्रतिपादन किस अर्थशास्त्री ने किया? मजदूरी के लौह सिद्धांत या लौह नियम का प्रतिपादन किस अर्थशास्त्री ने किया था? तो एडम स्मिथ ने किया था। मजदूरी कोष सिद्धांत के प्रतिपादक कौन है? मजदूरी कोष सिद्धांत के प्रतिपादक फिशर महोदय हैं। ठीक है, अगला है चौवन नंबर क्वेश्चन कि श्रम की मांग होती, मांग वक्र होती है। श्रम की मांग वक्र कैसे होती है भाई? एक सामान्य मांग वक्र की भांति होती है। यदि एक्स अक्ष पर श्रमिकों की संख्या अंकित की गई हो तो वाई अक्ष पर अंकित करना चाहिए। मतलब जैसे ग्राफ बना रहे हैं, एक्स अक्ष पर श्रमिकों की संख्या अंकित किए हैं तो वाई अक्ष पर आप क्या दर्शाएंगे? मजदूरी की दर, क्योंकि श्रमिक है तो उनको मजदूरी मिलेगा, इसलिए एक अक्ष पे श्रमिक और दूसरे अक्ष पर क्या? मजदूरी।
अगला है, वास्तविक मजदूरी को प्रभावित करने वाला तत्व है। वास्तविक मजदूरी को प्रभावित करने वाला कौन सा तत्व है? मुद्रा की क्रय शक्ति, अतिरिक्त सुविधाएं, कार्य का स्वभाव, इनमें से सभी अर्थात तीनों ही हैं। ठीक है, अगला 57 नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि श्रम संघ की सौदा करने की शक्ति निर्भर है। श्रम संघ की सौदा करने की शक्ति किस पर निर्भर है? वस्तु की मांग की लोच पर, श्रम की प्रतिस्थापन लोच पर, अन्य साधनों की पूर्ति के लोच पर, इनमें से तीनों ही। ठीक ना। प्रतिष्ठित अर्थशास्त्रियों का विचार है कि श्रम संघ मजदूरी की दर में, प्रतिष्ठित अर्थशास्त्रियों का विचार है कि श्रम संघ मजदूरी की दर में क्या होता है? वृद्धि करवा सकते हैं, वृद्धि नहीं करवा सकते हैं, कटौती नहीं करने देते, इनमें से सभी तो वृद्धि करवा सकते हैं। ऑप्शन ए सही है। 59 नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि उत्पादन वस्तु की मांग बेलोच होने की दशा में श्रम संघ मजदूरी को क्या करते हैं? बढ़ाने में सफल हो रहेंगे, बढ़ाने में ये सफल रहेंगे। अगला है, लगान की सर्वप्रथम एवं स्पष्ट व संतोषजनक व्याख्या किसने किया था? तो रिकार्डो महोदय ने किया था, क्योंकि रिकार्डो का लगान सिद्धांत मशहूर है। ठीक है ना। अगला है इकसठ नंबर की आभास लगान। आभास लगान का सब सर्वप्रथम प्रयोग किसने किया था? तो मार्शल ने किया था। आधुनिक लगान सिद्धांत के प्रतिपादक कौन है? तो रॉबिन्सन है। ठीक है, आगे छोटे छोटे क्वेश्चन है, अच्छे क्वेश्चन है। निम्न में सबसे निकट, निम्न निकट नहीं है ये निम्न कोटि की भूमि को क्या कहा जाता है? तो सीमांत भूमि, ये भी कल क्वेश्चन था। अगला है कि अनाज इसलिए महंगा नहीं है कि लगान दिया जाता है, वरना लगान इसलिए दिया जाता है कि अनाज महंगा है। ये कथन किसके द्वारा दिया गया था? तो ये रिकार्डो के द्वारा। ये भी शायद कल क्वेश्चन रिपीट माने नेक्स्ट लेक्चर में है। अगला है आभास लगान क्या है? आभास लगान किसे कहा जाता है? वह अतिरेक, वह अतिरेक जो अल्पकाल में मिलता है और दीर्घकाल में समाप्त हो जाता है उसे आभास लगान कहा जाता है। तरलता जाल कहलाता है। तरलता जाल क्या कहलाता है? तरलता अधिमान वक्र का वह भाग जो एक्स अक्ष के समानांतर होता है उसी को तरलता जाल कहा जाता है। ठीक है, सड़सठ नंबर क्वेश्चन क्या है कि सकल ब्याज किसको कहते हैं? सकल ब्याज किसको कहा जाता है? जब शुद्ध ब्याज में व्यक्तिगत जोखिम का बीमा और प्रबंध का प्रतिफल और व्यापार के जोखिम का प्रतिफल जोड़ दिया जाता है तो सकल शुद्ध ब्याज कहलाता है। ठीक है, अगला है ब्याज पूंजी के त्याग का प्रतिफल है, ये किसने कहा था? तो ये मार्शल महोदय ने किया कहा था। अगला है सिक्सटी नाइन, ब्याज के आधुनिक सिद्धांत में आईएस वक्र बताता है। ब्याज के आधुनिक सिद्धांत में आईएस वक्र क्या बताता है? आय एवं ब्याज दर के संयोग को बताता है। उधार देय कोष का मांग वक्र होता है। उधार देय कोष वक्र का मांग हमेशा ऋणात्मक ढाल वाला होता है। पचहत्तर इकहत्तर नंबर क्वेश्चन है कि प्रतिष्ठित अर्थशास्त्रियों अर्थशास्त्रियों द्वारा प्रतिपादित ब्याज का सिद्धांत किसने दिया था? तो किस <clears throat> किसके द्वारा दिया गया था? ए, सिद्धांत बचत और विनियोग का ये सिद्धांत कहलाता है। ठीक ना, आगे बढ़ते हैं।
अगला, कीन्स के अनुसार <clears throat> एक सेकंड, कीन्स के अनुसार ब्याज दरों, ब्याज दर दो तत्वों पर निर्भर करता है, जिनमें से एक है तरलता, तरलता पसंदगी, तो दूसरा क्या है बताइए? विनियोग की मात्रा। दूसरा है कुल ब्याज में कौन सा तत्व शामिल किया जाता है? जोखिम भुगतान, शुद्ध ब्याज, असुविधाओं का भुगतान और ये सभी, उपयुक्त सभी। ठीक है, अगला है ऋण योग्य कोष की मांग में सम्मिलित है। क्या भाई सम्मिलित है इसमें? इसमें इन्वेस्टमेंट भी शामिल है, उपभोग भी शामिल है और संचय भी शामिल है। ठीक है, और 75 नंबर क्वेश्चन है कि कीन्स के अनुसार ब्याज का संबंध है किससे है? सट्टा से। किससे है? सट्टा से। तो इस तरह आपका ये 75 क्वेश्चन कंप्लीट हुआ। ये 75 क्वेश्चन का ही सीरीज तैयार किया था। बार बार आप लोग से मैं कह दे रहा हूँ कि इतने सारे एमसीक्यू रहेंगे, उसे पूरा प्रयास किया गया है कि सही हो, लेकिन किसी एक आध क्वेश्चन पर कहीं इधर उधर हो सकता है तो उसको ध्यान में न रखिएगा, बाकी क्वेश्चनों पर ज़्यादा फोकस करिएगा। ठीक है, और <clears throat> अपने फ्रेंडों में थोड़ा वीडियो शेयर कर दीजिएगा और एक इसको 2-3 बार पढ़ लीजिएगा। दोनों ही लेक्चर पढ़ेंगे तो कुछ क्वेश्चनों का हेल्प मिल जाएगा, एक आइडिया मिल जाएगा कि कैसे एमसीक्यू आता है। ठीक है, फिर नेक्स्ट लेक्चर में बहुत जल्दी मिलते हैं, तब तक के लिए बाय।